आप देखिए आज गरीब की थाली में जो खाना आता है अगर 30 उर्पिय का खाना आया है तो 27 उर्पिय भारत सरकार के खजाने से आते हैं अगर आपको गेहू सस्ता मिलता है चावल सस्ता मिलता है तो यह इसलिए सस्ता मिलता है कि भारत सरकार गरीब भूका न रहे इसलिए अगर आपका 30 उर्पिय का खर्चा है तो 27 उर्पिय भारत सरकार देती है आप मुझे बताईए अब ये गरीब का पेड़ बरने की अच्छी योजना है नहीं है अच्छी योजना है नहीं है गरीब को दो टाइम भर पेड़ खाना मिलना चाहिए अब 12 सरकार पैसे देती हो लेकिन अखिलेज जी की सरकार इन गरीबों की लिश्टी न दे तो वो गरीब का पेड़ भरेगा क्या नाम नहीं दे रहें 50 लाख रुपिया वो हमसे ले नहीं पाए क्यों क्योंकि उनके पास सुची नहीं थी 50 लाख लोगों की अगर 50 लाख लोग जो हकदार है जिनको भारत सरकार पैसे देने को तयार है लेकिन आपको सरकार चलाने में स कभी इसको गले लगाओ कभी इसको गले लगाओ कभी इसको लात मारो कभी इसको लात मारो यही करते रहते हो भाईयों बहनो गरीब के हक का पैसा बारत सरकार दे चुकी है लेकिन ये नामों की सूची बनाने को तयार नहीं है तो गरीब के खाली में अनक कैसे पहुँचेगा भाईयों बहनो हमें 11 मार्च को सेवा का उसर दीजिए ये सारी कम्या हम दूर करने के लिए आपको बादा करते हैं